आप सभी का Concepts Hatke की आज की सीरीज़ में हार्दिक स्वागत है। आज हम demonetization two point O lecture के पार्ट टू को डिस्कस करेंगे। बहुत सारा मीडिया रूमर और फेसबुक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे आप लोग रूमर ऑलरेडी देख रहे होंगे कि government ने या RBI ने जस्ट पाँच हज़ार और दस हज़ार रुपये के नोट लॉन्च कर दिया है या फिर लॉन्च करने का प्लान है। कई सारे सोशल मीडिया चैनल्स पे आपको ऑलरेडी उसकी इमेजेस भी सर्कुलेट होना स्टार्ट हो गई होंगी। अगर नहीं हुई हैं तो इसका मतलब आप सोशल मीडिया से कम जुड़े हुए हैं। अब आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे RBI और government के रोल के बारे में और हम इन इस न्यूज़ को डिटेल में एनालाइज कर, करेंगे कि इस न्यूज़ में कितनी सच्चाई है और कितना झूठ है। अब आगे बढ़ते हैं। पहले हम डिस्कस करेंगे कि RBI और government का रोल क्या है। तो RBI जो है हमारे देश का सेंट्रल बैंक का नाम है, जिसको जिसका फुल नेम कहता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। हर देश में government वहाँ की जो होती है एक सेंट्रल बैंक अपॉइंट करती है जिसका काम होता है Currency मैनेजमेंट और मॉनेटरी पॉलिसी मैनेजमेंट। इस केस में भी एग्जैक्टली ऐसा ही है। तो पहले हम बात करते हैं government ऑफ इंडिया के रोल की और उसके बाद समझते हैं कि RBI का रोल क्या है। तो government ऑफ इंडिया जो है RBI को परमिशन देता है Currency मैनेजमेंट के लिए। तो इफेक्टिवली एनीथिंग जो RBI करता है वो government ऑफ इंडिया के आदेश के अनुसार करता है। और ये परमिशन RBI को दी गई थी Reserve Bank of India Act nineteen thirty four. अब नाइनटीन थर्टी फोर को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये इंडिपेंडेंस के पहले का है, इसका मतलब अंग्रेजों के टाइम का बनाया हुआ रूल है। तो ऐसा नहीं कि RBI आपका अभी रिसेंटली या इंडिपेंडेंस के बाद government ने सेटअप किया है। ये रूल कुछ ऐसे रूल्स में है जो government ने इंडिपेंडेंस के बाद सीधा का सीधा अडॉप्ट कर लिया और उसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं किए गए हैं। कई सारे रूल्स ऐसे हैं जो बेसिकली कंप्लीटली ऑब्सलीट हो चुके हैं, कोई ज़रूरत नहीं है करंट फ्रेमवर्क के हिसाब से, बट अभी भी वो रूल्स उसी तरह चल रहे हैं। और रिसेंटली आपने पिछले आठ दस साल में जब से Modi government आई है तब से देखा होगा उन्होंने कई सारे कॉम्प्लेक्स रूल्स और पुराने रूल्स जो आज की सिचुएशन के हिसाब से जस्टिफाइबल नहीं है उनको हटाने की कोशिश की है। Now R B I currency management के लिए रिस्पॉन्सिबल है, पर कॉइन्स का मैनेजमेंट अभी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही करती है। तो कॉइन्स जो होते हैं, जैसे आपके एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये, इनके कॉइन्स हो गए। इनकी मिंटिंग मिंटिंग बेसिकली उसको छापने को बोलते हैं। तो मिंटिंग का काम बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आता है। और ये इंडिया में चार माइंस है जिसमें बेसिकली not mines, चार बेसिकली मिंटिंग एरियाज हैं जहां पे ये मिंट होता है। एक आपका साउथ कोलकाता में पड़ता है, दो आपके फैक्ट्रीज हैदराबाद में है और एक आपका नोएडा में है। तो ये भी मोस्टली बहुत पहले का सेटअप है, इसमें कुछ चेंज रिसेंटली नहीं हुआ है। Now government of India अभी भी RBI जो भी करती है या जो भी RBI एक्ट के अकॉर्डिंगली उसको परमिशन दी गई है, उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी भी रेगुलेट करती है। तो अगर कोई भी एक्शन लिया गया है, जैसे demonetization one, demonetization two, notes withdrawal, even past की भी हिस्ट्री हम कवर करेंगे कि पहली बार ऐसा नहीं हुआ कि Demonetization हुआ है। तो आप अगर देखेंगे तो इस इसी तरह के स्टेप्स पास्ट गवर्नमेंट ने भी लिए हैं गए हैं, जो कि इतना ज़्यादा बेसिकली पब्लिसाइज नहीं हुआ है। तो पूरा का पूरा जो है डिसीजन मेकिंग RBI करता है, बट उसको रेगुलेट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करता है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बहुत बड़ा से होता है एनी डिसीजन मेकिंग में। Now RBI का क्या रोल है? तो RBI का रोल है Currency को मैनेज करना और Currency की प्रिंटिंग करना। प्रिंटिंग मतलब नॉर्मल प्रिंटिंग प्रेस नहीं होता है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रेस होता है जहाँ पे बहुत सारे सिक्योरिटी फीचर्स और और चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। तो इतना आसानी से उसको समझना आसान नहीं है। बट अगर आपने एक टीवी सीरीज देखी होगी फर्जी, अभी रिसेंटली आई है, इस सीरीज को अगर आपने देखा होगा तो आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि Currency प्रिंटिंग इतना भी आसान प्रोसेस नहीं है। बहुत सारे कॉम्प्लेक्स फीचर्स होते हैं और उसको बेसिकली जाली नोट क्रिएट करने के लिए बहुत मेहनत लगती है। तो जितनी बड़ा डिनोमिनेशन आप बेसिकली मार्केट में introduce करते हैं, सिक्योरिटी फीचर्स उतने ही ज़्यादा होंगे, बट बहुत सारे बेसिकली जाली नोट का धंधा करने वाले लोगों का टारगेट बड़ा साइज नोट ही होता है। क्योंकि सोच के देखिए, अगर आप दो हज़ार नोट का जाली नोट बना रहे हैं तो आपको एक ट्रांजैक्शन में बेसिकली एक नोट ही देना है या कैरी करना है। वही आप अगर सौ रुपए का नोट कर रहे हैं तो जाली बना रहे हैं तो आपको बीस सौ रुपए के नोट चलाने पड़ेंगे अलग अलग जगह पे। तो उस हिसाब से वैल्यू जो है सेम एफर्ट के लिए दो हज़ार रुपए के नोट में आसान होती है, उसको कैरी करना भी आसान होता है। ठीक है। Now R B I, जो कि हमने अभी ये देखा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कॉइन्स को मिंट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो R B I की रिस्पॉन्सिबिलिटी कॉइन्स नहीं होती है, ठीक है। R B I सिर्फ नोट्स मैनेज करता है और इन नोट्स के लिए तीन फैसिलिटीज हैं जहां पे ये प्रिंट होते हैं। एक देवास में है, एक मैसूर में है, देवास आपका एम पी में पड़ेगा, मैसूर आपका कर्नाटका में पड़ेगा और सालबोनी आपका बेसिकली वेस्ट बंगाल में पड़ेगा। तो ये तीन जगह हैं जहां पे नोट्स की प्रिंटिंग मैनेज होती है। Demonetization वन पॉइंट ज़ीरो जब दो हज़ार सोलह में हुआ था तो उसमें कुछ जगहों से रूमर आया था कि मैसूर की फैसिलिटी में किसी R B I के एम्प्लॉय ने दो हज़ार रुपए के नोट के साथ अपनी फेसबुक पे फोटो लगाई थी, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को पूरा का पूरा एक्शन अर्ली प्रीपोन करना पड़ा, जो कि दिसंबर एंड तक प्लान था। अब कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है ये तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही बता सकता है या वो एम्प्लॉय बता सकता है जिसने फेसबुक पे डाली होगी, बट कई जगह से कंफर्म्ड सोर्सेस से है कि डाली गई थी और तुरंत उसने हटा भी ली थी, बट मार्केट में वो सिग्नल जा चुका था कि बेसिकली कुछ है जो आ रहा है, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पूरा प्लानिंग प्रीपोन करना पड़ा। अब उस पूरे न्यूज़ में कितनी सच्चाई है उस पर मैं कोई क्लेम नहीं कर सकता, but these are all the rumours जो उस समय बेसिकली स्प्रेड हो रहे थे। Now R B I के एडिशनल रोल में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, Reporate मैनेजमेंट, जिससे आपका lending rate, mortgage rate, personal loan rate, vehicle loan rate, ये सारा का सारा यहाँ से कंट्रोल होता है। हम किसी और लेक्चर सीरीज में ये पूरी मॉनेटरी पॉलिसी और लेंडिंग रेट्स वगैरह के बारे में समझेंगे। आज के लिए बहुत बेसिक से ही काम चलाते हैं। Now Reporate और monetary policy is basically government of R B I का जो मेन टारगेट है वो है, और इन चीजों को बेसिकली मैनेज करना including the inflation is R B I's mandate. अब हम थोड़ा सा पास्ट हिस्ट्री को समझ लेते हैं कि इंडिया में नोट्स की हिस्ट्री क्या रही है, ठीक है। बहुत लोगों को सिर्फ दो हज़ार सोलह और रिसेंट का ही पता होगा, पर अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो एक्चुअली नाइनटीन फोर्टी नाइन एक ऐसा पीरियड था इंडिपेंडेंस के बाद जब R B I ने पाँच हज़ार और दस हज़ार रुपए के नोट introduce किए थे। वो एक ऐसा टाइम था जब पहली बार पाँच हज़ार और दस हज़ार रुपए के नोट प्रिंट किए गए थे, और Reserve Bank of India Act nineteen thirty four के अकॉर्डिंग R B I को सिर्फ दस हजार रुपए के नोट तक प्रिंट करने की परमिशन है।
कितने? दस हजार। दस हजार रुपए के ऊपर अगर RBI चाहे भी तो प्रिंट नहीं कर सकता, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको अलाउ नहीं करता है RBI एक्ट के थ्रू। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको सबको पता होना चाहिए। जबकि आप पास में देखेंगे हजार, पांच सौ और दो हजार मैक्सिमम डिनोमिनेशन हमने देखे हैं, ये मार्केट से गायब हो गए थे, जो कि Demonetization का पार्ट है, उसको हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। तो RBI चाहे भी तो आपका मैक्सिमम दस हजार तक का डिनोमिनेशन अभी भी introduce कर सकता है, करेगा कि नहीं ये एक डिफरेंट क्वेश्चन है। नाइनटीन फिफ्टी सेवन में प्री इंडिपेंडेंस के पहले के सारे नोट गवर्नमेंट ने डिमोनेटाइज किया था। ये आपका Demonetization का पहला स्टेप था जब फर्स्ट टाइम मार्केट में Demonetization किसी भी गवर्नमेंट ने introduce किया था इंडिया में। ये आपका सबसे पहला Demonetization का स्टेप था नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। इसके बाद अगला फेज आता है नाइनटीन सेवेंटी, उसके बीच में कोई चेंज नहीं होता है, जब गवर्नमेंट ने रूपी ट्वेंटी और फिफ्टी के नोट्स introduce किए थे। ये Demonetization नहीं था, यहाँ नए नोट्स introduce हुए थे और कुछ नया स्टेप नहीं था। इसके बाद सेकेंड Demonetization में नाइनटीन सेवेंटी एट में सौ रुपए के ऊपर के सारे नोट डिमोनेटाइज कर दिए गए थे। तो पांच सौ, हजार, पांच हजार, दस हजार, यहां जितने नोट पहले होते थे सारे के सारे नाइनटीन सेवेंटी एट में, जो कि आपका टेक्निकली Demonetization टू पॉइंट ओ ये होना चाहिए, यहाँ पे सारे नोट्स जो है सौ के ऊपर जितने भी थे सब डिमोनेटाइज हो गए थे। इसके बाद कुछ और भी बीच में सीक्वेंसेस हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि पाँच सौ का नोट दोबारा introduce किया गया नाइनटीन एटी सेवन में। Then एक रुपए और दो रुपए के नोट जो है नाइनटीन नाइंटी फाइव में डिसकंटिन्यू कर दिए गए थे, जो कि अगेन आप Demonetization थ्री पॉइंट ओ भी बोल सकते हैं इसको टेक्निकली। इसके बाद आपका हजार का नोट फर्स्ट टाइम introduce किया गया था ईयर टू थाउजेंड में। तो ये जो है आपकी ब्रीफ हिस्ट्री है हमारे दो हज़ार सोलह के फेमस Demonetization के पहले की। अब ये आपका जो टेक्निकली Demonetization वन पॉइंट ओ नहीं है, बट मेजॉरिटी ऑफ जो हमारी एज के लोग हैं, यंगर जनरेशन है, because उन्होंने दो हज़ार के पहले की हिस्ट्री किसी को ज़्यादा पता नहीं है, तो टेक्निकली आप इसको लोग जो है Demonetization वन पॉइंट ज़ीरो बोलते हैं, तो फर्स्ट स्टेप। बट एक्चुअली ये आपका Demonetization टेक्निकली फोर्थ होगा। यहाँ पे नवंबर एट्थ दो हज़ार सोलह में government ने इमीडिएट इफेक्ट से मिडनाइट के बाद आपके हज़ार और पाँच सौ के नोट डिसकंटिन्यू कर दिए थे मार्केट से। इसके बारे में हमने detail coverage basically part one में किया है, तो हम ज़्यादा डिटेल में अभी नहीं जाएंगे। जिसको देखना है वो पार्ट वन इसकी पहली सीरीज देख सकता है एंड आपको पूरी डिटेल उसकी मिलेगी। एक टेक्निकल एनालिसिस कि उसका क्या फ़ायदा रहा है, क्या नुकसान रहा है, उसको किस तरह से परसीव किया जाए, देखा जाए, ये सारी की सारी एनालिसिस आपको पार्ट वन में मिल जाएगी। नाउ दो हज़ार सोलह में Demonetization के टाइम पे जो पैनिक क्रिएट हुआ था उसको ख़त्म करने के लिए और Liquidity क्राइसिस को मैनेज करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने या RBI बोलिए दो हज़ार का नोट जो है introduce किया था। अब ये दो हज़ार का नोट जो था एक बेसिकली टेम्प्रोरी मेजर ही था, उसको हम समझेंगे टेम्प्रोरी क्यों था। But liquidity crisis completely market में आ गई थी because पाँच सौ हज़ार के नोट के डिनोमिनेशंस उनका सर्कुलेशन बहुत हाई था, और दूसरा उसके बाद जो हाईएस्ट डिनोमिनेशन नोट था वो सौ का था, जो कि सिग्निफिकेंटली लोअर होता वैल्यू में। तो सडनली उस चीज़ को इम्पैक्ट को कम करने के लिए दो हज़ार के नोट जो है introduce किए गए थे। इन नोट्स में कई सारे बेसिकली सिक्योरिटी फीचर्स ऐड किए गए थे, कई सारे रूमर्स भी थे कि सैटेलाइट से ट्रैक हो जाएगा अगर किसी ने होर्डिंग करने की कोशिश की, अगर लोगों ने रखा उसमें चिप लगी हुई है, बहुत सारे रूमर्स भी थे जिसमें कई मतलब सारे ये रूमर्स गलत हैं क्योंकि टेक्निकली इतना आसान नहीं है ये सब चीज़ों को करना। Demonetization टू में इन नोट्स को जो है विड्रॉ किया गया है, जो अभी रिसेंट अनाउंसमेंट आपको आई है। अभी भी टेक्निकली ये बैन नहीं हुआ है, ना डिमोनेटाइज हुआ है, इसको विड्रॉ किया गया है सिमिलर टू जो आपका नाइनटीन नाइंटी फाइव में रूपी वन और टू के नोट्स को डिसकंटिन्यू किया गया था। अभी भी RBI ने ये नहीं बोला है कि थर्टीएथ सितंबर के बाद इसका क्या होगा, बट अगर हम इसकी हिस्ट्री देखें तो RBI ने दो हज़ार अठारह के बाद इस नोट को प्रिंट करना ही बंद कर दिया है। तो दो हज़ार अठारह के बाद से लेकर अभी तक कोई भी नया दो हज़ार रुपए का नोट प्रिंट नहीं हुआ है। इसी का currency circulation का अगर हम हिस्ट्री देखें तो ये दो हज़ार रुपए के नोट का परसेंटेज है मार्केट में सर्कुलेशन में। दो हज़ार सत्रह जब सबसे ज्यादा नोट्स प्रिंट हुए थे और दूसरा छोटा डिनोमिनेशन सौ का था, तो इसका सर्कुलेशन परसेंटेज मार्केट में पचास परसेंट से ऊपर था। अब because दो हज़ार अठारह के बाद कुछ प्रिंट नहीं हुआ है तो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार अठारह उन्नीस में इस नोट का सर्कुलेशन ड्रॉप होकर सैंतीस पॉइंट तीन परसेंट पे आ गया।
फर्दर क्योंकि कोई भी नया नोट प्रिंट नहीं हुआ है तो ये डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में ही रहा है। अब डाउनवर्ड इसलिए because even though ये नोट विड्रॉ नहीं हुआ है, ठीक है, बट जब आप सर्कुलेशन को देखेंगे तो बाकी और भी नए नोट्स introduce किए गए, जैसे नए सौ के नोट, नए दो सौ के नोट, नया पाँच सौ का नोट, और इकोनॉमी भी इस पीरियड में काफी ग्रो हुई है, तो उसकी वजह से अगर परसेंटेज देखा जाए तो अमाउंट ऑफ नोट्स जो यहाँ थे वही हैं, बट परसेंटेज वाइज आपका काफी कम हो गया, जो कि टेक्निकली अगर आप अभी रिसेंट नंबर्स देखेंगे लास्ट ईयर के फाइनेंशियल ईयर के तो टेन पॉइंट टू परसेंट पे ये था। अब इसका क्या इकोनॉमिक इंपैक्ट होगा, जो note already ten point two percent circulation में है, और इवन सर्कुलेशन में भी अगर आप ए टी एम में जाएंगे, आप अपना बेसिकली किसी से भी पैसे लेंगे या ट्रांजेक्शन करेंगे तो बहुत ही लो चांस है कि आपको दो हज़ार रुपए का नोट निकलेगा। जहां तक ए टी एम्स की बात है, मेजॉरिटी ऑफ the banks ने ऑलरेडी ए टी एम में रखना बंद कर दिया था इस नोट को। तो ये ब्रीफ हिस्ट्री है और इसका बेसिकली currency circulation कैसे इंपैक्ट हुआ over a period of time, यहाँ पे हमने ये समझा। अब इस समय मार्केट में क्या अवेलेबल है, तो इस समय जितने भी नोट्स इस समय मार्केट में हैं, आपका लोएस्ट नोट का डिनोमिनेशन दस रुपए है, बीस रुपए का नोट है, पचास का नोट है, सौ का नोट है, दो सौ का है और पांच सौ का है। ये छह तरह के डिनोमिनेशंस इस समय RBI मैनेज कर रहा है। पांच सौ के ऊपर कोई नोट आएगा नहीं आएगा ये अभी कोई इंफॉर्मेशन किसी को नहीं है, बट जहां तक मेरा ओपिनियन है, मुझे नहीं लगता है कि पांच सौ रुपए के ऊपर के डिनोमिनेशन की जरूरत भी पड़ेगी, क्योंकि आपका डिजिटल पेमेंट्स का जो वॉल्यूम है और जो दो हज़ार सोलह के पहले था वो फाइव टाइम्स हो चुका है, और काफी लोग अब बेसिकली डिजिटल पेमेंट्स पे रिलाई कर रहे हैं कंपेयर टू Currency को अपने वॉलेट में रखने के कंपैरिजन में। तो पाँच सौ का नोट एक्चुअली हायर डिनोमिनेशन अगर देखा जाए तो सफिशिएंट है, but you never know, government change हो सकती है, हो सकता है सेम गवर्नमेंट के डिफरेंट प्लान्स हों। तो अभी तक ऐसा कोई प्लान रिवील नहीं हुआ है, बट पोटेंशियली पॉसिबल है, क्योंकि RBI एक्ट अभी भी पाँच हज़ार दस हज़ार तक के नोट अलाउ करता है। अब अगर सिक्कों में देखा जाए तो मार्केट में इस समय यही सिक्के आपको मिलेंगे, इससे छोटे डिनोमिनेशन के एक रुपए से छोटे सिक्के नहीं मिलेंगे। और इस समय आपके पास एक रुपए, दो रुपए, पांच रुपए, दस रुपए और बीस रुपए के सिक्के हैं। इसको जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मैनेज करता है और इसको RBI मैनेज करता है, जो कि हमने अभी थोड़ी देर पहले समझा था।
Biggest question now, what is next? अब इस तरह के नोट्स की फोटो ट्विटर पे और सोशल मीडिया पे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे सर्कुलेट हो रही है, बट अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये काइंड ऑफ थाउजेंड रुपी का जो ओल्ड नोट था उसी का मॉफ्ट वर्जन लगता है। तो ये कहीं से भी बेसिकली सही इंफॉर्मेशन नहीं है। अभी तक ऐसा कोई भी गाइडेंस गवर्नमेंट की तरफ से या RBI की तरफ से नहीं है, कोई भी न्यूज़ नहीं है। अगर इस तरह की कोई भी अफवाह आप देखते हैं तो इसको कंप्लीटली इग्नोर करिए, ये बिल्कुल गलत है। दूसरा, दस हजार रुपए के नोट का भी कुछ जगहों पे रूमर है, बट अगर आप इस नोट को ध्यान से देखेंगे तो ये नोट की जो स्टाइलिंग है और बेसिकली जो प्रिंटिंग क्वालिटी है, ये आपको लगेगा कि ये नाइनटीन फोर्टी नाइन में जब पाँच हज़ार दस हज़ार के नोट introduce किए गए थे उनमें से है। तो ये बहुत ही ओल्डर स्टाइल का नोट है, तो ये भी बेसिकली सच्चाई का पार्ट नहीं है। तो अभी फिलहाल रूमर्स से दूर रहें और आप अपने दिमाग से चीज़ों को ध्यान से समझें और किसी भी तरह की फियर मॉन्गरिंग और इन सब चीज़ों पे भरोसा ना करें। तो आज के लिए बस इतना ही, और अगले हम लेक्चर सीरीज़ में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को लेकर आएंगे। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन करिएगा जिससे आपको इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी मिलते रहें। धन्यवाद।